नमस्कार में कपीश बल्ला और आप देख रहे हैं उदैपूर खबर उदैपूर शहर के अंबा माता थाना शेतर में आने वाले अंबावगर इस्तित एक जनरल इस्टोर पर बेठे बुजुर्ग पर शेतर में ही रहने वाले दो से तीन आरोपियों ने चाकू बाजिक कर बुजुर्ग के सर पर वार कर गंबिर रूप से गायल कर दिया पिडित ने बताया कि दुकान पर शेतर में ही रहने वाला एक नईम नामक युवक आया और दुकान के काउंटर पर रखी बरनी को उठा कर फेकते वे फोड़ दिया और धमकी देकर दुकान के बाहर आने को कहने लगा नाईम के अन्य भाई दुकान के पास ही थोड़ी दूर पर खड़े ओकर सब कुछ देख रहे थे जैसे ही दुकानदार गनी मुहमत ने दुकान का दरवाजा बंद करने का प्रयास किया तबी पास में खड़े अन्य युवक भी दुकान पर पहुँचे और तीनों ने मिल कर लोहे कि नुकीली चीज से गनी मुहमत के सर पर वार कर गंबीर रूप से गायल कर दिया पिडित ने सेतर के संबंदित थाना अंबा मता थाना पहुँच मामला दर्च करवाया है वहीं गंबीर गायल का इलाज महानबुपाल चिकित साले की कई में कराया गया क्या हो गया था और किसने मारा और कहां लगी आपके सर पर लगी कोन था क्यूं मारा दुकान के माम में था बात गरा है आपकी दुकान है किस चीछ की दुकान है जनरलिस्तोरररर गूर्ट कितने लोक थे हुँच थे उफ यह एडभाई तो इधर खड़ा हूँचा उसे मेरे मगजमा जोंसे बढ़नी किरा दीथि हां इसने बाहर गया तो उसने उड़ से भाई को बुलाए दूसरे को उसने आकर कि मैं येट बंद कर रहा था बंद कर दें करते हैं दक्का लाग के दख्का देगे दमा दम कोई हाथ में कोई चीज ती चाकू जैसा लग दलम गिदार लेगे उसकी मार दी है आपका नाम गनी मु क्या हो गया ता और किस ने मारा और कहा लगी आपके सरपर लगी सर पर लगी कौन था नहीं करके क्यों महारत दुकान के मारत बाद कर रहा है आपकी दुकान है किस चीज की दुकान है जनरलिस्टों कितने लोग ते हुऊ एध भाई तो इधर खड़ा हुआ उसे मेरे मगजबाई जोंची बरनी किरा दी थी हां बात करा था हुआ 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 करें करें बार बुलाया हुआ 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 ह झाली है झाली है